गुवाहाटी वनडे में भारत के स्टार बल्लेबाज Virat Kohli ने केवल 80 गेंद पर 10 चौकों की और एक छक्के की मदद से अपने वनडे करियर का 45वां शतक लगाया। अब वह वनडे क्रिकेट में शतकों के मामले में Sachin tendulkar से केवल चार शतक पीछे हैं। भारत की सरजमी की बात करें तो उनके बल्ले से करीब एक दिन के बाद यह शतक आया है। कोहली ने इस मैच में आउट होने से पहले सत्तासी गेंद पर 113 रन की पारी खेली। इतना ही नहीं, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में यह उनका तिहत्तरवां शतक है। हाल ही में बांग्लादेश के खिलाफ तीसरे वनडे मैच में उन्होंने 113 रन की पारी खेली थी। इस पारी के साथ ही Virat Kohli ने भारत में अपना बीसवां शतक पूरा कर लिया है और इस मामले में द ग्रेट Sachin tendulkar की बराबरी कर ली है। इतना ही नहीं, उन्होंने यह कारनामा केवल 102 मैच में ही कर कर दिखाया है, जबकि सचिन ने अपना बीसवां शतक एक मैच में पूरा किया था। Virat Kohli के नए साल पर लगाए गए इस शतक को लेकर क्रिकेट के कई दिग्गज खिलाड़ियों ने इस पर प्रतिक्रिया दी है, लेकिन सबसे अनोखी प्रतिक्रिया पूर्व भारतीय बल्लेबाज Wasim jaffer ने दी है। जाफर ने Virat Kohli की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, शेर के मुंह में खून लग गया है, इस साल बहुत शिकार होने वाले हैं। दरअसल Wasim jaffer की यह चुनौती भारत आने वाली टीमों के लिए है। आपको बता दें कि श्रीलंका के बाद यहां न्यूजीलैंड की टीम तीन वनडे और तीन टी ट्वेंटी मैच खेलने आएगी। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया की टीम बहुप्रतीक्षित बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के तहत चार मैच की टेस्ट सीरीज खेलेगी।